C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-6, Poornank, पृष्ठ 124। 6.1 भूमिका। सुनीता की मां के पास 8 केले हैं। सुनीता को अपने मित्रों के साथ एक पिकनिक पर जाना है। वो अपने साथ 10 केले ले जाना चाहती है। क्या उसकी मां उसे 10 केले दे सकती है? उसके पास पर्याप्त केले नहीं हैं, इसलिए वो अपनी पड़ोसन से 2 केले उधार लेकर उन्हें बाद में लौटाने का आश्वासन देती है। सुनीता को 10 केले देने के बाद उसकी मां के पास कितने केले बचते हैं? उसके पास कोई भी केला शेष नहीं बचता है, परंतु उसे अपनी पड़ोसन को 2 केले वापस करने हैं। इसलिए जब उसके पास कुछ और केले आ जाएंगे, मान लीजिए 6 केले, तो वह 2 केले वापस कर देगी और उसके पास केवल 4 केले बचेंगे। रोनाल्ड एक पेन खरीदने बाजार जाता है। उसके पास केवल 12 रुपए हैं, परंतु एक पेन का मूल्य 15 रुपए है। दुकानदार उसकी ओर 3 रुपए की राशि उधार के रूप डायरी में लिख देता है, परंतु वह किस प्रकार याद रखेगा कि उसे 3 रुपए की राशि रोनाल्ड को देनी है या उससे लेनी है? क्या वो इस उधार की राशि को किसी रंग या चिन्ह से व्यक्त कर सकता है? रुचिका और सलमा एक संख्या पट्टी का, जिस पर समान अंतराल पर 0 से 25 अंक अंकित हैं, एक खेल खेल रही हैं। पृष्ठ 125। प्रारंभ में वे दोनों शून्य चिन्ह पर एक-एक रंगीन टोकन रखती हैं। एक थैले में 2 रंगीन पासे यानी डाइस रखे हैं और वे एक के बाद एक निकाले जाते हैं। इन पासों में से एक पासा लाल रंग का है और दूसरा नीले रंग का। यदि पासा लाल रंग का है तो उसे फेंकने पर जो संख्या प्राप्त होती है, टोकन को उतने स्थान आगे बढ़ा दिया जाता है। यदि पासा नीले रंग का है तो उसे फेंकने पर जो संख्या प्राप्त होती है, टोकन को उतने स्थान पीछे कर दिया जाता है। प्रत्येक चाल के बाद पासों को थैले में वापस रख दिया जाता है ताकि दोनों व्यक्तियों को दोनों पासों को फेंकने के समान अवसर मिलें। जो 25वें चिन्ह पर पहले पहुंचता है उसे जीता हुआ माना जाता है।
वो खेलना प्रारंभ करती हैं। रुचिका लाल पासा प्राप्त करती है और उसे फेंकने पर चार प्राप्त होता है। इस प्रकार वो टोकन को पट्टी पर चार से अंकित स्थान पर रख देती है। सलमा भी थैले में से लाल पासा निकालती है और उसे फेंकने पर संख्या तीन प्राप्त करती है। इस प्रकार वो अपने टोकन को तीन से अंकित स्थान पर रख देती है। दूसरे प्रयत्न में रुचिका लाल पासे से तीन अंक प्राप्त करती है और सलमा नीले पासे से चार अंक प्राप्त करती है। क्या आप सोच सकते हैं कि दूसरे प्रयत्न के बाद वे अपने अपने टोकन किन स्थानों पर रखेंगे? रुचिका आगे बढ़ती है और चार जमा तीन अर्थात सातवें स्थान पर अपना टोकन रखती है। सलमा अपना टोकन शून्य स्थान पर रखती है। रुचिका ने इस पर आपत्ति जताई और कहा कि उसे शून्य से पीछे होना चाहिए। सलमा उससे सहमत हो जाती है, परंतु शून्य के पीछे कुछ भी नहीं है, वे क्या करें? तब सलमा और रुचिका ने इस पट्टी को दूसरी ओर बढ़ा दिया। उन्होंने दूसरी ओर एक नीली पट्टी का प्रयोग किया। अब सलमा ने सुझाव दिया कि चूँकि वो शून्य से एक स्थान पीछे है, इसलिए इस स्थान को नीले एक से अंकित किया जा सकता है। यदि टोकन नीले एक पर है तो नीले एक के पीछे वाला स्थान नीला दो होगा। इसी प्रकार नीले दो के पीछे वाला स्थान नीला तीन होगा। इस प्रकार से वे पीछे चलने का निर्णय लेती हैं, परंतु उन्हें नीला कागज नहीं मिला। तब रुचिका ने कहा कि जब हम विपरीत दिशा में चल रहे हों तो हमें दूसरी ओर एक चिन्ह का प्रयोग कर लेना चाहिए। इस प्रकार देखिए कि शून्य से छोटी संख्याओं पर जाने के लिए हमें एक चिन्ह का प्रयोग करने की आवश्यकता होती है। पृष्ठ 126। इसके लिए उस संख्या के आगे ऋण यानी माइनस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। इससे यह प्रदर्शित होता है कि ऋणात्मक यानी नेगेटिव चिन्ह लगी हुई संख्याएँ शून्य से छोटी होती हैं। इन्हें ऋणात्मक संख्याएँ कहते हैं। इन्हें कीजिए। कौन कहाँ है? मान लीजिए डेविड और मोहन ने शून्य स्थान से विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ कर दिया है। मान लीजिए कि शून्य के दाईं ओर चले कदमों को धन यानी प्लस चिन्ह से निरूपित किया जाता है और शून्य से बाईं ओर चले कदमों को ऋण यानी माइनस चिन्ह से निरूपित किया जाता है।
यदि मोहन शून्य के दाईं ओर पाँच कदम चलता है तो उसे प्लस पाँच से निरूपित किया जा सकता है, और यदि डेविड शून्य के बाईं ओर पाँच कदम चलता है तो उसे माइनस पाँच से निरूपित किया जा सकता है। अब निम्नलिखित स्थानों को धन यानी प्लस या ऋण यानी माइनस चिन्ह से निरूपित कीजिए। ए शून्य के बाईं ओर आठ कदम, बी शून्य के दाईं ओर सात कदम, सी शून्य के दाईं ओर ग्यारह कदम, डी शून्य के बाईं ओर छह कदम। इन्हें कीजिए। मेरे पीछे कौन आ रहा है? पिछले उदाहरणों में हमने देखा कि यदि एक ऐसी संख्या के बराबर चलना है जो धनात्मक है तो हम दाईं ओर चलते हैं। यदि इस प्रकार का लेवल एक कदम चला जाता है तो हमें उस संख्या का परवर्ती यानी सक्सेसर प्राप्त होता है। निम्नलिखित संख्याओं के परवर्ती लिखिए। संख्या दस, आठ, माइनस पाँच, माइनस तीन, शून्य। परवर्ती का स्थान यहाँ रिक्त है। यदि हमें ऋणात्मक संख्या के बराबर चलना है तो बाईं ओर को चला जाता है। यदि बाईं ओर केवल एक कदम चला जाता है तो हमें उस संख्या का पूर्ववर्ती यानी प्रीडिसेसर प्राप्त होता है। पृष्ठ 127। अब निम्नलिखित संख्याओं के पूर्ववर्ती लिखिए। संख्या दस, आठ, पाँच, तीन, शून्य। पूर्ववर्ती के लिए स्थान दिया गया है। छह दशमलव एक दशमलव एक। मेरे साथ एक चिन्ह लगाइए। हम देख चुके हैं कि कुछ संख्याओं के आगे ऋण यानी माइनस चिन्ह लगा होता है। उदाहरणार्थ, यदि हम दुकानदार को दी जाने वाली रोनाल्ड की देय राशि को दर्शाना चाहते हैं तो हम इसे ऋण यानी माइनस लिखेंगे। नीचे एक दुकानदार का खाता दिखाया जा रहा है जो कुछ विशेष वस्तुओं की बिक्री से प्राप्त लाभ और हानि को दर्शाता है। वस्तु का नाम, लाभ, हानि, उचित चिन्ह द्वारा निरूपण। सरसों का तेल लाभ 150 रुपए, चावल हानि 250 रुपए, काली मिर्च लाभ 225 रुपए, गेहूँ लाभ 200 रुपए, मूंगफली का तेल हानि 330 रुपए।
उचित चिन्ह द्वारा निरूपण के लिए सभी के आगे रिक्त स्थान दिया गया है। चूँकि लाभ और हानि विपरीत स्थितियाँ हैं, इसलिए यदि लाभ को प्लस चिन्ह से निरूपित किया जाता है तो हानि को माइनस चिन्ह से निरूपित किया जाएगा। उपरोक्त खाते में उचित चिन्ह का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों को भरिए। इसी प्रकार की अन्य स्थितियाँ जहाँ हम इन चिन्हों का प्रयोग करते हैं नीचे दी गई हैं। जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं ऊंचाई कम होती जाती है। इस प्रकार समुद्र स्तर यानी तल से नीचे की ऊंचाई को हम एक ऋणात्मक संख्या से व्यक्त कर सकते हैं और समुद्र तल से ऊपर की ऊंचाई को एक धनात्मक संख्या से व्यक्त कर सकते हैं। यदि कमाई गई यानी अर्जित की गई राशि को प्लस धन चिन्ह से निरूपित किया जाए तो खर्च यानी व्यय की गई राशि को माइनस ऋण चिन्ह से निरूपित किया जा सकता है। इसी प्रकार शून्य डिग्री सेल्सियस से ऊपर के तापमान को प्लस चिन्ह और शून्य डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान को माइनस चिन्ह से निरूपित किया जाता है। उदाहरणार्थ शून्य डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस नीचे के तापमान को माइनस दस डिग्री सेल्सियस लिखा जाता है। पृष्ठ 128 प्रयास कीजिए। निम्नलिखित को उचित चिन्ह के साथ लिखिए। ए, समुद्र तल से 100 मीटर नीचे। बी, शून्य डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस ऊपर तापमान। सी, शून्य डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस नीचे तापमान। डी, शून्य से छोटी कोई भी पाँच संख्याएँ। छह दशमलव दो, Poornank. सबसे पहले ज्ञात की गई संख्याएँ प्राकृत संख्याएँ अर्थात एक, दो, तीन, चार आदि हैं। यदि हम प्राकृत संख्याओं के संग्रह में शून्य को सम्मिलित कर लेते हैं तो हमें संख्याओं का एक नया संग्रह प्राप्त होता है। इन संख्याओं को पूर्ण संख्याएँ कहते हैं। इस प्रकार शून्य, एक, दो, तीन, चार आदि पूर्ण संख्याएँ हैं। इन संख्याओं का आप अध्याय दो में अध्ययन कर चुके हैं। अब हमें ज्ञात हो गया है कि ऋणात्मक संख्याएँ जैसे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच आदि भी होती हैं। यदि हम पूर्ण संख्याओं और इन ऋणात्मक संख्याओं को मिला लें तो हमें संख्याओं का एक नया संग्रह प्राप्त होगा, जो एक, दो, तीन आदि माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार आदि है।
संख्याओं के इस संग्रह को पूर्णांकों यानी इंटीजर्स का संग्रह कहते हैं। इस संग्रह में एक, दो, तीन आदि धनात्मक Poornank कहलाते हैं और माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन आदि ऋणात्मक Poornank कहलाते हैं। आइए इसे निम्न आकृतियों द्वारा समझने का प्रयत्न करें। मान लीजिए ये आकृतियाँ अपने सम्मुख लिखी संख्याओं या उनके संग्रहों को निरूपित करती हैं। यहाँ पाँच आकृतियाँ दी गई हैं और उनके आगे अलग-अलग संख्याओं के बारे में लिखा है। प्राकृत संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ, ऋणात्मक Poornank, शून्य और Poornank. तब पूर्णांकों के संग्रह को निम्नलिखित आरेख से समझा जा सकता है, जिसमें पिछली सभी संख्याएँ और उनके संग्रह सम्मिलित हैं। ये Poornank की आकृति दी गई है। पृष्ठ एक सौ उनतीस। छह दशमलव दो दशमलव एक। Sankhya Rekha पर पूर्णांकों का निरूपण। एक रेखा खींचिए और उस पर समान दूरी पर कुछ बिंदु अंकित कीजिए, जैसा कि ऊपर आकृति में दिखाया गया है। इनमें से एक बिंदु को शून्य से अंकित कीजिए। शून्य के दाईं ओर के बिंदु धनात्मक Poornank हैं और इन्हें प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन इत्यादि या केवल एक, दो, तीन इत्यादि से अंकित किया गया है। शून्य के बाईं ओर के बिंदु ऋणात्मक Poornank हैं और इन्हें माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन इत्यादि से अंकित किया गया है। इस रेखा पर माइनस छह अंकित करने के लिए हम शून्य के बाईं ओर छह बिंदु यानी कदम चलते हैं। आकृति छह दशमलव एक। इस रेखा पर प्लस दो अंकित करने के लिए हम शून्य के दाईं ओर दो बिंदु चलते हैं। आकृति छह दशमलव दो। प्रयास कीजिए। Sankhya Rekha पर माइनस तीन, सात, माइनस चार, माइनस आठ, माइनस एक और माइनस तीन को अंकित कीजिए। अभी आप सुन रहे थे कक्षा-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.